Friends welcome to our new video of Sintex Industries Limited. तो फ्रेंड्स सिंटेक्स का जो गिरावट था हमने डिस्कस किया था और वहाँ से आगे जो है हमने फाइनलाइज किया था कि एक अच्छे खासे करेक्शन लेवल के बाद जो है हम इसमें पोजीशन बना सकते हैं फिर से अच्छे प्रॉफिट के लिए। तो उसी के बारे में जो है आज के इस वीडियो में फ्रेंड्स हम डिस्कस करेंगे। उससे पहले फ्रेंड्स मैं आप लोगों को छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, ऐसे ही शेयर्स जो को बहुत कम प्राइस में होते हैं और ऑन टाइम आपको उनकी इन्फॉर्मेशन अगर चाहिए रहेंगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। एक सेकंड लगेगा आपको चैनल सब्सक्राइब करने के लिए, लेकिन आपको ऑन टाइम जो है इंपॉर्टेंट अपडेट्स हमारे चैनल के थ्रू मिलते रहेंगे। सो प्लीज़ सब्सक्राइब फ्रेंड्स। जल्दी से स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। जब इसका रैली स्टार्ट हुआ था तो हमने बोला था कि ये जो रैली है ये कंटिन्यूसली आगे बढ़ रहा है और ये इस न्यूज़ के बेसिस पे था क्योंकि ये कंपनी ऑलरेडी बैंकरप्ट है और इस कंपनी को जो है रिलायंस इंडस्ट्री और अदर जो कंपनीज है वो इंटरेस्टेड थे बाय करने के लिए। तो उसकी भी सारी डिटेल्स मैंने मेरे वीडियोस में प्रोवाइड की थी। और जब इसने ये प्राइस रेंज टच किया था 13.45, तब मैंने बोला था कि अभी ये बहुत ज़्यादा जो है रैली दे चुका है, मोर देन 200% के रिटर्न दे चुका था ये शेयर। और उस समय मैंने ऐसा बोला था फ्रेंड्स कि अभी तक कोई कॉन्क्रीट डिटेल्स नहीं आए हैं रिलायंस की तरफ से कि वो कब बाय करने वाले हैं और कब इसका जो है रिजोल्यूशन आने वाला है। तो उसके बाद जो है कंटिन्यूसली गिरावट हमें देखने को मिली थी 9.55 तक। यहाँ पे भी मैंने बोला था बाय नहीं करना है, लेकिन फिर भी उसके बाद एक अपर सर्किट दिखा तो अच्छे खासे बायस एक्टिवेट हो गया और उसके बाद हमें कंटिन्यूसली गिरावट देखने को मिली और इसने लो बनाया था 8.45। तो अभी फिर से शेयर ने जो है एक अपर सर्किट दिया लास्ट टू लास्ट वाले सेशन में, और उसके बाद जो है वो ना अपर सर्किट दिया ना लोअर सर्किट दिया, वो इक्वल लेवल पे जो है क्लोज हुआ जिस लेवल पे जो है उसने ओपन किया था। तो फ्रेंड्स यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट अपडेट निकल के आया है जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगा। यहाँ पे आप देख सकते हो ये रिपोर्ट दिसंबर 12 यानी आज की है आफ्टरनून यानी 2-3 आवर्स पहले की, जहाँ पे आप देख सकते हो कि Reliance partner looking to buy bankrupt textile company Sintex. तो सिंटेक्स ने जो है ऑफिशियली ये कमेंट आउट किया है कि Reliance is preparing with Assets Care and Reconstruction Enterprise Limited to bid for company under a court appointed bankruptcy resolution process, Sintex said in a filing on Sunday. तो जो संडे को फाइलिंग किया सिंटेक्स ने, वहाँ पे ये बोला गया है और ये बाकी के जो लोग हैं इनके साथ पार्टनरशिप करके जो है रिलायंस इसको खरीद सकता है। तो फ्रेंड्स ये इंपॉर्टेंट अपडेट आया है सिंटेक्स की तरफ से। लास्ट में जो है कंफर्मेशन आया वहाँ से, जो कि अभी तक नहीं था, अभी तक वो इन डिस्कशन था। तो अभी जो कंफर्मेशन आया है उसी के बारे में भी कोई कॉन्क्रीट डिटेल्स नहीं आए हैं, क्योंकि मैंने ये रिपोर्ट्स पूरा जो है वो पूरा गो थ्रू किया और मैं सर्च कर रहा था कि मुझे कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन मिले इस रिपोर्ट में जहाँ पे ये बोला गया हो कि इस पर्टिकुलर डेट पे जो है सिंटेक्स का जो है बिडिंग लगने वाला है और ये कंपनियाँ जो है लिस्ट आउट की गई, वो बिड लगाएगी सिंटेक्स पे इस इस डेट को। तो अभी तक भी डेट नहीं आया है, तो अभी तक जो है इसका जो Share Price है वो फिर से जो है डाइसी रहेगा, ये अप डाउन अप डाउन होते ही रहेगा जब तक पर्टिकुलर डेट और सुनवाई की डेट डिटेल्स जो है वो नहीं आती है। तो फिलहाल यहाँ से आगे अगर आपको इस पर्टिकुलर कंपनी में इन्वेस्ट करना है और आप चाहते हो कि यहाँ पे आप जो है रैली में अच्छा खासा प्रॉफिट कमाए, तो आपको एक करेक्ट लेवल के लिए वेट करना चाहिए और थोड़ा सा नियर बाय एट और समथिंग। और अगर आपका एनालिसिस ऐसा कर, कहता है कि अगर ये एट पे नहीं जाएगा, ये उसके ऊपर ही रहेगा, तो आप मे बी ऐसा कर सकते हो कि एक पर्टिकुलर प्राइस डिसाइड कीजिए एनीथिंग, उस पर थोड़े से शेयर्स बाय करने का। उसके बाद अगर बाय चांस आपका गेस गलत होता है, आपका एनालिसिस गलत होता है और इस, उसमें गिरावट आती है, तो आप फिर से जो है पोजीशन स्क्वायर ऑफ कर सकते हो। लेकिन मेरा पर्सनल यही सजेशन यही रहेगा कि जब तक ये शेयर डाइसे रहेगा तब तक इससे थोड़ा सा दूर रहना चाहिए, ऑब्जर्व करना चाहिए और जब ये अच्छा खासा जो है करेक्शन लाए तब आप इसको बाय कर सकते हो। तो यही सारी इंपॉर्टेंट डिटेल्स थी फ्रेंड्स जो मैं शेयर करना चाह रहा था। Thank you for watching this video and please subscribe my channel.